तो यहाँ पर एक Amazon सेलर सेंट्रल मैंने ओपन कर रखा है जो कि मेरे ये क्लाइंट का है। तो अकाउंट हेल्थ पर मैं क्लिक कर लेता हूँ और यहाँ पर क्लिक कर लेता हूँ गो टू अकाउंट हेल्थ पर। जब मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो ये पेज में आप आते हैं और यहीं पर आपको सारा डेटा इसका मिलने वाला है। Account Health Rating यहाँ पे देख सकते हो 244 चल रहा है। तो चलिए आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे, मैं यहाँ पर कुछ चीज़ें आप लोगों के लिए नोट भी कर रखी हैं, वो है किस तरीके से आपका Amazon पर अकाउंट कभी भी ब्लॉक नहीं होगा, ये आप एश्योर कैसे कर सकते हो, क्योंकि Amazon बहुत जल्दी अकाउंट ब्लॉक कर देता है। तो उसके लिए Account Health Assurance प्रोग्राम निकाला है Amazon ने, वो मैं आपको आज एक्सप्लेन करने वाला हूँ। उसमें कैसे पार्टिसिपेट करना है, कैसे आप उसके लिए एलिजिबल हो सकते हो, क्या क्या स्टेप्स हैं, और इसके साथ साथ किस तरीके से आपको Amazon पॉइंट्स देता है आपके अकाउंट का हेल्थ का, right. So welcome to Rishi commerce, I am Rishi, और वीडियो को पूरा देखना ताकि आपको सारी चीज़ें डिटेल में समझ में आए। मुझे बहुत सारे सेलर पूछ रहे थे कि सर एक लाख सब्सक्राइबर होने के बाद आपने कोई वीडियो बनाई नहीं, तो वैसे मैं अभी अपने विलेज में आया हूँ, आप देख सकते हो बैकग्राउंड में भी आपको दिख रहा होगा, थोड़ा चेंज दिख रहा है, तो कहीं भी बैठ के मुझे लगा ये अपडेट आई है तो मुझे आप लोगों को ये अपडेट देनी चाहिए।
मेरा नाम है ऋषि कंडारी और डेढ़ साल से।
ये बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट है और आप सबको अभी से इस पर काम करना स्टार्ट करना चाहिए। तो आज से मैं कोशिश करूँगा रेगुलर वीडियोज़ आपके लिए लाऊँ। आप मुझे कमेंट में बता देना कि किस टॉपिक पर आपको चाहिए। And thank you very much. हमारे finally one lakh subscriber complete हुए, ऐसे ही सपोर्ट और प्यार आपका चाहिए होगा मुझे। बाकी Amazon पर सबसे पहले आपको क्या करना है, जैसे आप अकाउंट हेल्थ पर गए तो आपको चेक करना है कि आपको अकाउंट हेल्थ में हज़ार में से कितने पॉइंट्स यहाँ पर Amazon ने दे रखे हैं। ये आपका रहेगा A H R, right, A H R point या average sorry account health rating point हम इसको बोलेंगे, जो कि हज़ार का रहता है। टू फोर्टी फोर है अभी यहाँ पर जैसे क्लाइंट का, तो इसका मतलब ये हेल्दी है, मतलब ठीक है अकाउंट ऑलमोस्ट ही। अगर ये आपका 199 से नीचे चला गया तो वो दिक्कत हो जाएगी, और अगर ये आपका ज़्यादा हो गया तो बहुत अच्छी बात है, राइट। लाइक अगर आपका यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ स्लैब, अगर 200 से 1000 का है जैसे सेलर का था अभी तो हेल्दी है, या 100 से 199 का है तो रिस्क पे है, और 100 से नीचे आ गया तो अनहेल्दी माना जाता है, राइट। तो इस तरीके से Amazon आपका जो अकाउंट है उसको डेली बेसिस पे वैसे पॉइंट देते रहता है। ये पॉइंट किस किस चीज़ पे डिपेंड करता है, तो ये पॉलिसी कंप्लाइंसेस पे है, आप किस तरीके से Amazon की पॉलिसीज़ को फॉलो कर रहे हो, जैसे dispatch breaches, cancellation rate, track, जो आपका सेलर ऑर्डर, जो सेलर कंट्रोल रिटर्न हो गया, ऑर्डर डिफेक्ट रेट हो गया, आपके ऑर्डर्स कितने आ रहे हैं, उन सब के बेसिस पर आपको ये पॉइंट्स दिए जाते हैं। तो ये पॉइंट आप मुझे कमेंट में सबसे पहले तो बताओ कि आपका अभी कितना चल रहा है। अगर किसी का भी ये 199 से नीचे चल रहा है तो यहाँ पे ग्रीन की बजाय येलो आ जाएगा। आप तुरंत मेरी टीम को कांटेक्ट करिए, ऊपर और नीचे नंबर दे रखे हैं, वो आपको सोल्यूशन बताएंगे। क्योंकि अगर ये हंड्रेड से नीचे चला गया तो तुरंत अकाउंट ब्लॉक हो जाएगा, कोई भी सुनवाई नहीं होगी, Amazon सीधा आपका अकाउंट डीएक्टिवेट कर देगा, आपकी सारी मेहनत पानी में चली जाएगी, राइट। अब इसी से रिलेटेड Amazon ने नया ऑप्शन निकाला है, that is account health assurance. अब इससे ही आपको लग रहा है हेल्थ एश्योरेंस, मतलब कि अगर आप अपने अकाउंट का हेल्थ अच्छा रखते हो तो Amazon एश्योर करता है कि आपका अकाउंट वो कभी भी ब्लॉक नहीं करेगा।
करेगा तभी, सॉरी, करने से पहले वो आपको एक बार कॉल करेगा, जिस वजह से कर रहा है उसको सॉल्व करने के लिए आपसे बात करेगा। अगर वो सॉल्व होता है तो आपका अकाउंट कभी भी ब्लॉक नहीं होने वाला। मतलब सिंपल सी चीज़ है कि आप बेफिक्र रहो, आपका अकाउंट कभी भी Amazon ब्लॉक नहीं करेगा इन केस कि आप ज़बरदस्ती कोई गलती करते हो, राइट। तो आपको ये मेंटेन करना पड़ेगा, Account Health Assurance में आपको पार्टिसिपेट करना पड़ेगा, राइट। अब इसके लिए एलिजिबल कैसे होना है, तो सी व्हाट इट टेक्स पे आप क्लिक करेंगे। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो सिर्फ दो ऑप्शंस आपको, दो चीज़ें आपको यहाँ पर मेंटेन करनी है। पहला, आपको एक provide a valid emergency contact number अपना डालना। ऑब्वियसली हर सेलर का होगा मुझे लगता है। यहाँ पर ग्रीन टिक है तो आपका अपडेटेड है, नहीं है तो यहाँ पर आप क्लिक करके अपडेट कर लेना, कोई भी एक नंबर आप अपडेट कर लेना जिस पर आप कॉल रिसीव कर सकते हो, राइट। तो इमरजेंसी कॉन्टैक्ट नंबर आप अपडेट कर देना, ये तो मुझे लगता है ज़्यादातर सेलर्स का होगा। दूसरा, आपको जो एवरेज, ये मैंने बताया था Account Health Rating जो है वो 250 से प्लस मेंटेन करनी पड़ेगी लास्ट छः महीने में, राइट। अब ये क्या होता है AHR, तो मैंने आपको पीछे बताया ही था कि AHR क्या होता है। यहाँ पर 244 सेलर्स का आया था, ये देखिए 244 चल रहा है अभी, तो ये आपका 250 से ऊपर होना चाहिए। आउट ऑफ थाउजेंड टू forty four है, मतलब छः कम है ये, राइट। तो ये आपका जो है वो 250 से ऊपर होना चाहिए कंटिन्यू छः महीने तक, मतलब कि 180 दिन तक, राइट। अब आप ग्राफ में देखोगे तो यहाँ पे बताया गया होगा, देखिए मान के चलिए यहाँ पे डेट वाइज मैं इसको थोड़ा जूम कर देता हूँ, तो यहाँ पे डेट वाइज जहाँ भी आप कर्सर ले जाओगे डेट वाइज आएगा। जैसे सात तारीख ग्यारहवां महीना 2023 को रेटिंग थी टू दो सौ बहत्तर, तो ये अच्छी है। उसके बाद धीरे धीरे ये कम भी हो रही है, तो ये सोलह बारह को थी 260, अभी ये चल रही है यहाँ पर धीरे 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 धीरे, मतलब ऑलमोस्ट 244 के आसपास चल रही है। बीच में यहाँ पर 252 पर भी थी, राइट। तो डेली का यहाँ पर आपका शो करेगा कि आपका जो Account Health Rating है वो क्या चल रहा है। गौर से सुनना मैं क्या बताना चाह रहा हूँ, ये चीज़ आपके बहुत काम आने वाली है। जो ये ब्लू डॉटेड लाइन दिख रही होगी आपके नीचे, ये ब्लू डॉटेड लाइन है 250 की, मतलब इससे ऊपर होना चाहिए, और जो ग्रे लाइन है ये आपका अपना परफॉर्मेंस दिखा रहा है। अब यहाँ पर आप डेज बिलो देखोगे, 250 लास्ट 180 डेज में जो 250 स्कोर है वो 41 दिन ऐसा है जब 250 से कम रहा है, राइट। तो ये 41 दिन नहीं होना चाहिए। ज़्यादा से ज़्यादा Amazon लास्ट 80 डेज में 10 दिन आपको दे सकता है कि 10 दिन आपका कम चलेगा, क्योंकि कई बार हो जाता है ऑर्डर कभी नहीं आते हैं, ऑर्डर भी ज़्यादा नहीं, ऑर्डर आपको 15-16 ऑर्डर पर डे भी आते हैं, तो आपका ये 250 से ऊपर मेंटेन रहेगा, राइट। तो आपका ये क्या है, 10 दिन का टाइम मिलेगा इसमें, 10 दिन आप इधर उधर कर सकते हो, 10 दिन से ज़्यादा अगर होगा तो आपका ये रेड मार्क इस टाइप का आएगा।
राइट। अगर ये रेड मार्क आया है तो इसका मतलब आप अभी Account Health Assurance में नहीं हो। जैसे ही आप इन दोनों में ग्रीन टिक हो जाओगे, आप Account Health Assurance में आ जाओगे, एलिजिबल हो जाओगे। आपको एक मेल आएगा, राइट। मेल में कोई भी आपको कुछ नहीं, बस वो कंफर्मेशन मेल होगा और आप इसमें पार्टिसिपेट हो जाओगे। अब इसके बाद कभी भी आपके अकाउंट में ऐसी कोई दिक्कत होती है जहाँ पे Amazon को लगेगा कि आपका अकाउंट ब्लॉक होने की कगार पे, तो आपको कॉल आएगी, उसको सॉल्व करने के लिए सजेस्ट किया जाएगा। अचानक से आपका अकाउंट कभी भी Amazon ब्लॉक नहीं करेगा, तो बेफिक्र रह के आप फिर बिजनेस कर सकते हो। तो मैं चाहूँगा ये दोनों आपका ग्रीन मार्क हो, नहीं है तो पहला वाला तो ऑब्वियसली होता है, दूसरा वाला क्यों नहीं हो रहा है वो आप चेकआउट करिए। अब देखिए जैसे <clears throat> आप इसको इम्प्रूव कैसे करोगे, जैसे मान के चलिए आप देख रहे हो यहाँ पर 41 डेज़ का आपने 41 डेज़ ख़राब करा है अपना स्कोर, तो आप अब अपना स्कोर इम्प्रूव करिए, क्योंकि लास्ट 180 डेज़ हमेशा देखे जाएंगे, राइट। अभी ये देखिए यहाँ पर कब से दिखा रहा है, लगभग नवंबर से दिखा रहा है, राइट। तो आपका इस तरीके से अगर आप भी अप्रैल है तो अभी भी अगर आपका आप इम्प्रूव करोगे 250, फिर आप उसको इम्प्रूव करते जाओगे करते जाओगे, तो 180 डेज जैसे ही हो जाएंगे आप इसमें एलिजिबल हो जाओगे। और लास्ट 180 डेज में अगर अच्छा स्कोर रहेगा तो आप इसमें एलिजिबल हो जाओगे और आपका इंश्योरेंस प्रोग्राम में आप पार्टिसिपेट हो जाओगे। अगर फिर वो 10 दिन से ज़्यादा आपका वॉइड रहेगा तो दिक्कत हो जाएगी, राइट। I hope ये चीज़ आपको समझ में आ रही होगी, क्योंकि बहुत सीरियस मैटर है। बिजनेस देखिए, ऑर्डर, बिजनेस, एड्स वगैरह वगैरह हम करते रहेंगे, लेकिन Account Health ही सही नहीं होगा तो ऑब्वियसली उसमें दिक्कत हो सकती है। I hope ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है और आपको समझ में भी आई होगी, राइट। और अपना Account Health Rating आपका अभी कैसा चल रहा है मुझे आप कमेंट में बता देना। बाकी मेरी टीम से कांटेक्ट करना चाहते हैं तो फर्स्ट कमेंट और वीडियो के आप देख सकते हैं, मैं नंबर मैंने दे रखा है। चलिए till then thank you very much, keep selling on Amazon.